महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही। सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के बाद अब प्रवर्तन निदेशालय ईडी ने भी उनके खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का केस दर्ज किया है। देशमुख पर मुंबई के पूर्व कमिश्नर परमवीर सिंह ने 100 करोड़ की वसूली का आरोप लगाया था। इस मामले की जांच सीबीआई पहले से कर रही है। पिछले महीने देशमुख के 11 ठिकानों पर सीबीआई ने रेड की थी और कई सबूत भी जमा किए थे। इनमें कुछ हार्ड डिस्क और अन्य कागजात शामिल है। माना जा रहा है कि सीबीआई ने इस सबूतों को ईडी से शेयर किया था और इसी के आधार पर ईडी ने केस दर्ज किया। मुंबई के पूर्व पुलिस कमिश्नर परमबीर सिंह ने करीब डेढ़ महीने पहले राज्य के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को लिखे एक पत्र में आरोप लगाया था कि अनिल देशमुख ने ही मुंबई पुलिस के निलंबित अधिकारी सचिन वाजे को हर महीने 100 करोड़ रुपए की वसूली का टारगेट दिया था। हालांकि अनिल देशमुख ने आरोपों से इनकार कर दिया था, लेकिन बॉम्बे हाई कोर्ट की ओर से सीबीआई जांच के आदेश के बाद देशमुख को पद से इस्तीफा देना पड़ा। सिर्फ परमवीर सिंह ने ही नहीं, सचिन वाजे ने भी महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख पर अवैध वसूली का टारगेट देने का आरोप लगाया था। सचिन वाजे ने एनआईए को दिए बयान में कहा कि मैंने 6 जून 2020 को दोबारा ड्यूटी ज्वाइन की थी। मेरी ज्वाइनिंग से शरद पवार खुश नहीं थे। उन्होंने मुझे दोबारा सस्पेंड करने के लिए भी कहा था। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसे की रिपोर्ट, BCN news nagpur.